नमस्कार दोस्तों, आपने देखा होगा कि जिस तरह से सरकार और किसानों के बीच में पूरा बातचीत चल रहा था वो पूरी तरह से फेल हो गया है। और यहां पर आप देख पाओगे news will intensify protest now, farmers issue threat as eleventh round of talks fail. और आपको पता होगा कि रिसेंटली यहां पर एक और खबर आई है कि जो 26 जनवरी को ट्रैक्टर रैली निकालनी है उसकी भी परमिशन दे दी गई है। तो देखिए ओवरऑल यहां पर दो मेन डिमांड आ गई हैं अब सब कुछ। एक है आपका पूरी तरह से ये जो तीन फार्म लॉज हैं उसको हटा दिया जाए, उसको सरकार वापस ले ले। दूसरा यहां पर डिमांड है दोस्तों वो है आपका जो Minimum Support Price है उसको Legal बनाया है। जी हाँ, ये वाला डिमांड भी एक तरह से अब यहां पर फार्मर्स पूरी तरह से मांगने लगे हैं। तो यहां पर आपके मन में कई प्रकार के सवाल आ रहे थे काफी समय से कि अगर सपोज इसको Legal बना भी दिया जाता है तो सरकार को कितना और बर्डन आएगा, मतलब सरकार और कितना एक्स्ट्रा खर्च करना पड़ेगा अभी के हिसाब से अगर ये msp को Legal कर दिया जाता है। तो इसके बारे में मैं डिटेल से बताऊंगा क्योंकि इसको लेकर इंडियन एक्सप्रेस में एक काफी अच्छा आर्टिकल आया था और उसी को लेकर यहां पर मैंने ये वीडियो बनाया है। तो काफी कुछ जानने को है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर हो क्या रहा है। तो टू फंडामेंटल डिमांड मैंने आपको बताया, एक तो है आपका फार्म लॉस को रिपील कर दीजिए और दूसरा है यहां पर जो Minimum Support Price है। अब आप समझो काफी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं जब मैं कहता हूं Minimum Support Price, इसका मतलब क्या है कि सरकार इतना प्राइस देगी? जी नहीं, अभी तक ऐसा नहीं है। ये एक तरह का इंडिकेटिव प्राइस होता है। अगर सरकार कहती है कि अठारह सौ रुपए पर क्विंटल यहां पर Minimum Support Price है, इसका मतलब ये नहीं है कि सरकार गारंटी कर रही है कि यहां पर हम आपको इतना देंगे ही देंगे, क्योंकि किसी भी कानून के आधार पर कहीं से भी इसको बैकिंग नहीं मिली है। ये बेसिकली एक तरह का इंडिकेटिव प्राइस होता है। इंडिकेटिव का मतलब है कि जो फार्मर है, जब किसान अपनी फसल को लेकर जाएगा मंडी में तो लगभग उसको इतने के आसपास एटलीस्ट प्राइस तो मिलना चाहिए, ऐसा सरकार का कहना होता है। अब सरकार एक्चुअल में उस पर खरीदेगी कि नहीं खरीदेगी ऐसा सरकार के ऊपर बाउंडेशन नहीं है। लेकिन अगर सपोज मैं कहता हूं कि ये वाला अगर इसको Legal बना दिया जाता है तो Legal बनाने का अर्थ क्या है? इसका अर्थ यह हुआ कि आप इसको कानून के तहत यह कह रहे हो, पार्लियामेंट में आपने कानून पास कर दिया, यह कहा कि जो भी Minimum Support Price होगा, अगर किसान अपना जो अपना जो धान है, जो भी यहां पर प्रोडक्शन है उसको बेच नहीं पाता है Minimum Support Price के ऊपर किसी को भी, तो हम एटलीस्ट इतने पर तो खरीदेंगे ही खरीदेंगे अगर इसको Legal बनाया जाता है तब। इसका सिंपल अर्थ ये होता है दोस्तों कि यहां पर सरकार को जो भी क्रॉप है, अगर किसान कहता है कि आप खरीदो, फिर सरकार को खरीदना पड़ेगा। अभी तक क्या है कि किसान जो है कोर्ट में नहीं जा सकता, किसान जो है न्यायपालिका के पास नहीं जा सकता और ये नहीं कह सकता कि सरकार हमारा जो है अनाज नहीं खरीद रही है, क्योंकि ये लीगल बैकिंग नहीं है इसको। अब जब लीगल हो जाएगी और सरकार नहीं खरीदेगी तब किसान के पास पावर आ जाएगा कि वो वो लॉ के पास चला जाए, कोर्ट में चला जाए। ठीक है, ये इसका अर्थ हुआ। अब देखिए यहां पर Minimum Support Price अगर सपोज लीगल कर देती है तो किस तरह से चीजें टर्न आउट होंगी। एक तो यहां पर यह हो सकता है कि जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं उनके ऊपर भी बाउंडेशन कर दिया जाए कि आप भी Minimum Support Price से नीचे नहीं खरीदोगे, बाउंडेशन कर दिया जाए, तो एक तो वो हो गया। लेकिन जरूरी नहीं है कि प्राइवेट प्लेयर्स खरीदेंगे, तो यहां पर सरकार के ऊपर पूरी जिम्मेदारी आ जाती है कि सारा क्रॉप वो खरीदे। लेकिन इसमें बहुत सारी चीजें हैं दोस्तों। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि अभी के लिए सरकार कितना खर्च करती है। पहले आप तो आपको यह जानना होगा कि अभी कितना खर्च करती है, और यहां पर अगर Minimum Support Price legal कर दिया जाता है तो सरकार के ऊपर और एक्स्ट्रा कितना बर्डन आएगा, वो हम देखेंगे इस पूरे वीडियो में। तो मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा हूं दो हज़ार उन्नीस बीस का, जो कि आंकड़ा यहां पर अभी है हमारे पास। दो हज़ार उन्नीस बीस में सरकार ने कितना खर्च किया, ये तो आपको पता होगा कि सरकार अलग अलग एजेंसीज के माध्यम से, जैसे कि फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया हो गया, national agricultural cooperative marketing federation of India हो गया, कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया हो गया, इन सब के माध्यम से यहां पर किसानों से अनाज खरीदती है। अब देखिए डायरेक्टली किसान से भी नहीं खरीदा जाता है, जो आपने सुना होगा मिडिल मैन होते हैं बीच में, उनसे यहां पर सरकार एक तरह से ये जो एजेंसीज हैं वो ले लेती है। मैं उसमें नहीं जा रहा हूं, लेकिन यहां पर अगर आप दो हज़ार उन्नीस बीस का आंकड़ा देखें तो सबसे ज्यादा सरकार के द्वारा कौन सी चीजें खरीदी जाती हैं, तो सबसे ज्यादा है वो है आपका पैडी। पैडी सबसे ज्यादा जो राइस होता है वो खरीदा जाता है। आप देख सकते हो 77 मिलियन टन्स यहां पर सरकार ने राइस खरीदा था, पैडी खरीदा था 2019-20 में, और उसकी वैल्यू आपको पता है कितना है, 1.4 लाख करोड़। जी हां, 1.4 लाख करोड़। और दूसरे नंबर पर फिर आता है वीट, तो वीट की यहां पर जो कॉस्ट है वो है आपका पचहत्तर हजार करोड़, तो यहां पर zero zero point seven five lakh crore. तो आप कह सकते हो कि सबसे ज्यादा यहां पर जो सरकार है वो पैडी खरीदती है और वीट खरीदती है। सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा और भी कई चीजें खरीदी जाती हैं, जैसे कि कॉटन हो गया, यहां पर जो चना है, अरहर दाल हो गया, ground nut, mustard, green gram, ये सारी चीजें भी खरीदी जाती हैं, लेकिन बड़े पैमाने पर नहीं ली जाती हैं। सबसे ज्यादा पैडी और वीट ही लिया जाता है। तो यहां पर इसका जो पूरा टोटल अगर हम दाम जोड़ लें कि सरकार यहां पर जितना भी खरीदती है, तो 2019-20 में लेट मी टेल यू, सरकार ने प्रोक्योरमेंट पर ये जो खरीदा था उसके ऊपर सरकार ने 2.7 लाख करोड़ रुपीस खर्च किए थे। ध्यान रखना 2019-20 में 2.7 लाख करोड़ के यहां पर खरीदे थे। तो सरकार अभी इतना तो खरीद ही रही है, लेकिन यहां पर सपोज मैं कहता हूं कि फार्मर जितना भी प्रोड्यूस करता है, तो अगर सब कुछ सरकार खरीदे यहां पर तो कितना यहां पर सरकार को खर्च करना पड़ेगा। अब जब मैं कहता हूं सब कुछ खरीदना पड़ेगा, इसका मतलब कि अभी के लिए अगर आप देखोगे तो Minimum Support Price 23 फार्म कमोडिटीज पर दिया जाता है। I am sure सबको पता होगा, 7 सीरियल्स हैं, 5 पल्सेस हैं, 7 ऑयल सीड्स हैं, 4 कमर्शियल क्रॉप है जैसे sugar cane, cotton, copra, raw jute. तो ये सारे मिलाकर 23 फार्म कमोडिटीज हैं। तो अगर हम 2019-20 का आंकड़ा लेते हैं कि जितना भी प्रोडक्शन हुआ उसका वैल्यू कितना है Minimum Support Price के आधार पर, तो आप देख सकते हो सबसे ज्यादा वैल्यू है पैडी का 3.2 लाख करोड़, वीट का टोटल प्राइस है 2.0 मतलब 2 लाख करोड़। तो ये 2019-20 का उसकी वैल्यू है। तो ये जो टोटल 23 क्रॉप्स हैं जिन पर Minimum Support Price सरकार अनाउंस करती है, अगर इन सबकी वैल्यू अगर आप जोड़ दोगे, ये आप जितने देख रहे हो ना ये टोटल 23 क्रॉप्स हैं, उनकी टोटल वैल्यू दोस्तों अगर आप जोड़ोगे तो ये आता है 10.7 लाख करोड़। जी हाँ, 2019-20 में ये 23 क्रॉप का जो टोटल प्रोडक्शन की वैल्यू थी ये था आपका 10 लाख करोड़। तो इसको मैं राउंड ऑफ करके कहता हूं सपोज 10 लाख करोड़। लेकिन इसका मतलब क्या हुआ कि सारे ये जो पूरे क्रॉप्स मैंने आपको बताया 23 क्रॉप्स, क्या सभी क्रॉप्स यहां पर जो फार्मर है वो मंडी में लाकर बेचता है? नहीं। यहां पर अगर आप देखोगे तो फार्मर खुद के कंजम्पशन के लिए भी बड़े पैमाने पर वो रखता है, फिर सरप्लस वो बेचता है। इसके अलावा अगले सीजन के लिए जो सीड्स वगैरह होते हैं उसके लिए भी यहां पर कुछ रख लेता है, एनिमल्स वगैरह होते हैं उसके फार्म पर तो उसके लिए भी यहां पर उसको बचाकर रख लेता है। तो यहां पर जो सरप्लस अगर हम देखें दोस्तों तो रागी का आता है करीब 50% के आसपास सरप्लस जो कि आकर बेचता है, बाजरा 65 से 70% बेचता है, मतलब वीट 75% बेचता है। तो टोटल अगर आप देखोगे ओवरऑल यहां पर अगर आप देखिए तो हम कह सकते हैं कि 75% जितना भी प्रोडक्शन होता है इसका 75% जो फार्मर है एक तरह से वो बाजार में लाकर करीब बेचता है, जिसकी ओवरऑल वैल्यू आती है करीब 8 लाख करोड़। मतलब कि टोटल वैल्यू कितनी है 10 लाख करोड़, लेकिन जो जितना वो आकर बेचता है मंडी में उसकी वैल्यू है 8 लाख करोड़ रुपए जो कि वो बेचता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि सरकार को ये पूरे अगर क्रॉप खरीदने पड़ेंगे तो 8 लाख खर्च करना होगा। देखिए अगर पूरा खरीदेंगे तो 8 लाख देना ही होगा जैसे मैंने आपको बताया, लेकिन एक्चुअल में इसमें बहुत सारी चीजें हैं जो आप इसको एक्सक्लूड कर सकते हो, इसमें से हटा सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं, इन 23 क्रॉप्स में मैंने आपको बताया यहां पर शुगर केन भी आता है, ये तीसरे नंबर पर आप देख रहे हो 1 लाख करोड़ के आसपास खर्च किया जाता है। ये जो शुगर केन है दोस्तों ये सरकार देती नहीं है। ये जो शुगर केन पर MSP है वो अनाउंस तो सरकार करती है, लेकिन उसका जो प्राइस है वो शुगर मिल के द्वारा दिया जाता है। जो चीनी आपके फैक्ट्री है, मिल है, उनके द्वारा ये पेमेंट किया जाता है, सरकार उसको नहीं करती है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि ये शुगर मिल वाला हम इसको हटा सकते हैं शुगर केन। दूसरा, क्योंकि हमें एक्स्ट्रा निकालना है ना, एक्स्ट्रा 8 लाख करोड़ नहीं देना है, क्योंकि सरकार तो ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि अभी के हिसाब से 2.7 लाख करोड़ ऑलरेडी खर्च कर रही है, तो आप इसको भी एक बार साइड में कर दीजिए। इसके अलावा आप ये भी कह सकते हो दोस्तों कि यहां पर सरकार को बाकी पूरा क्रॉप्स खरीदने की जरूरत नहीं है। जो जो भी क्रॉप है ना उसमें से सरकार अगर 1/4 खरीद ले या फिर 1/3 भी खरीद ले तो उतना काफी होगा उसको उस प्राइस को ऊपर ले जाने के लिए। देखिए फार्मर का मेन डिमांड क्या है कि MSP पर खरीदना है। तो सपोज मैं कहता हूं कि सरकार ने 2000 रुपए MSP अनाउंस किया वीट के लिए पर क्विंटल, तो यहां पर अगर सपोज इस समय प्राइस दो चल रहा है मार्केट के अंदर जो उसको मिल रहा है किसान को वो मिल रहा है 1500 रुपए, लेकिन सरकार फार्मर क्या कह रहा है कि हमें 2000 चाहिए, लेकिन बाजार में उसको 2000 मिल नहीं रहा है। उस केस में सरकार क्या कर सकती है कि वो जो बेच रही है, मतलब कि यहां पर क्या होगा कि सब, सर, सरकार जो है उसका 1/3 खरीद लेगी। तो आप देखोगे इकोनॉमिक्स में क्या होता है कि जब भी यहां पर डिमांड बढ़ता है, मतलब सरकार क्या कर रही है, डिमांड बढ़ा रही है, 1/3 क्रॉप खरीद दिया तो ऑटोमेटिकली क्या होगा कि डिमांड बढ़ने की वजह से उसका प्राइस बढ़ जाएगा। यही तो इकोनॉमिक्स है, डिमांड बढ़ने की वजह से प्राइस बढ़ जाएगा। तो सरकार यहां पर अगर 1/4 1/3 खरीद लेती है क्रॉप का तो ऑटोमेटिकली उसका प्राइस 1500 से बढ़कर 2000 या 2100 या फिर 2200 तक पहुंच सकता है। तो ये भी एक अगर हम इकोनॉमिक के तौर पर देखें तो सरकार को सब कुछ खरीदने की जरूरत नहीं है, 1/3 अगर 1/4 भी खरीदती है तो उसका प्राइस MSP तक पहुंच सकता है और यहां पर किसान अपने प्राइवेट प्लेयर्स को भी बेच सकता है। जैसे कि फॉर मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, इस साल जो कॉटन का प्रोडक्शन का जो ओवरऑल वैल्यू है इस, इस वर्ष वो आया है 358.5 लाख बेल्स, मतलब इतना प्रोडक्शन हुआ है, जिसमें इसकी सरकार ने यहां पर सीसीआई ने 87 लाख बेल्स खरीद लिया है, मतलब कि पूरा थोड़ी खरीदा, 87 लाख बेल्स ही खरीदा। इसकी वजह से क्या हुआ कि जो कॉटन का MSP पर जो प्राइस था वो वहां पर आ गया, क्योंकि सरकार ने डिमांड कर दिया तो ऑटोमेटिकली उसका प्राइस जो है वो बढ़ गया मार्केट के अंदर, जिसकी वजह से प्राइवेट प्लेयर्स को अब MSP पर खरीदना पड़ेगा। एक तरह से सरकार ने कंपल नहीं किया, लेकिन ऑटोमेटिकली मार्केट में उसका प्राइस बढ़ गया, इसलिए उसको खरीदना पड़ गया। तो यहां पर सरकार को सब कुछ खरीदने की जरूरत नहीं है, मेरा यह कहना है। यहां पर कुछ हिस्सा खरीदेगी तो ऑटोमेटिकली प्राइस बढ़ जाएगा। और फोर्थ, यहां पर दोस्तों सरकार के पास कुछ पैसा भी तो बचता है। जैसे कि आपने देखा होगा सरकार बड़े पैमाने पर यह जो खरीदती है 2.7 लाख करोड़ का ये जो खरीदती है हर वर्ष, उसमें से सरकार 1 रुपए पर 2 रुपए पर आपने देखा होगा हैवी सब्सिडीज पर यहां पर बेचती है, तो कुछ इनकम वहां से भी तो आती है, तो उसका भी सरकार यूज कर सकती है। तो टोटल यहां पर इंडियन एक्सप्रेस में जो आर्टिकल था उसमें यह बताया गया कि एडिशनल 2.7 लाख करोड़ के अलावा जो सरकार अभी खर्च कर रही है प्रोक्योरमेंट पर, इसके अलावा अगर हम देखें तो 1 से 1.5 लाख करोड़ रुपए सरकार को और एक्स्ट्रा खर्च करने पड़ेंगे अगर MSP को Legal कर दिया जाता है। तो I hope कि आपके पास एक आंकड़ा मिल गया है, 2.7 लाख करोड़ और प्लस यहां पर 1.3 लाख करोड़, फॉर सपोज एवरेज हम ले लेते हैं, 1 और 1.5 लाख का एवरेज ले लेते हैं, तो यहां पर टोटल मिलाकर 4 लाख करोड़ रुपए सरकार को और खर्च, मतलब टोटल खर्च करने पड़ सकते हैं। अभी कितना कर रही है, 2.7 लाख करोड़ कर रही है। तो अगर MSP Legal हो जाता है तो ये आंकड़ा बढ़कर 4 लाख करोड़ के आसपास हो जाएगा। लेकिन इसका मतलब क्या है कि क्या प्रॉब्लम सॉल्व हो गया? सपोज मैंने कह दिया, आप में से कई लोग एग्री कर सकते हैं कि चलो ठीक है यार, 2.7 लाख तो करोड़ खर्च कर ही रही है सरकार, वन, एक और 1.5 लाख करोड़ और खर्च कर दे और किसान खुश हो जाएंगे। लेकिन ऐसा है नहीं। अगर आप देखोगे तो ये हो सकता है कि प्रॉब्लम को और ज्यादा बढ़ा भी सकता है। आप समझो ये प्रॉब्लम इससे खत्म नहीं होने वाली। क्यों नहीं होने वाली? क्योंकि हमने क्या अभी डिस्कस किया, MSP किस पर सरकार दे रही है, सिर्फ 23 क्रॉप्स पर। अब, अब आप देखो क्या होगा इसकी वजह से, कई सारे किसान सब लोग क्या करेंगे, धीरे धीरे इसी पर शिफ्ट होने लग जाएंगे। तो हमारे देश के अंदर ऑलरेडी वीट, पैडी, इन सब का प्रोडक्शन ऑलरेडी बहुत ज्यादा हो रहा है, मतलब जितना हमें चाहिए उससे कहीं ज्यादा हो रहा है। पैडी का प्रोडक्शन हो रहा है, उसकी वजह से ग्राउंड वाटर हमारे रिसोर्सेज खत्म हो रहे हैं और इसकी वजह से जो हमें दूसरे क्रॉप्स उगाने चाहिए जैसे कि फ्रूट्स, वेजिटेबल, जिसकी वैल्यू बहुत ज्यादा होती है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो फ्रूट्स, वेजिटेबल और लाइव स्टॉक के प्रोडक्ट अगर आप मिला दोगे तो जितना भी हमारे देश में एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री और फिशिंग से इनकम आती है उसका 45% वैल्यू अकेले फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और लाइव स्टॉक से आता है। लेकिन किसान कई बार उसमें जाना नहीं चाहता, क्योंकि अगर उसको आप कहोगे msp मिलना ही है आपको, तो किसान हमेशा वही उगाएगा। रिस्क टेकिंग फैक्टर यहां पर कम हो जाता है। इसके अलावा मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स आज के डेट में काफी अच्छा काम कर रहे हैं। तो यहां पर बेसिकली कहने का अर्थ है कि हमने जो बात किया कि सरकार 4 लाख तक करोड़ तक का खर्च करे, वो सिर्फ 23 क्रॉप्स पर कर रही है, बाकी के भी तो क्रॉप्स हैं, उसका क्या होगा, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। और इसीलिए यहां पर ये काफी हेवीली चैलेंजिंग हो जाता है फिजिकली अगर हम फिजिकली अगर हम देखें, सरकार को बहुत खर्च करना पड़ेगा। अब आगे चलकर हो सकता है ये डिमांड आ जाए कि फ्रूट्स वेजिटेबल पर भी दे दो और भी चीजों पर दे दो, तो इससे क्या होगा, 4 लाख करोड़ से बढ़कर वो 10 लाख करोड़, 15 लाख करोड़ पहुंच जाए, उसकी फिर कोई लिमिट नहीं है, आप समझो। तो ये मेन मुद्दा है। और इसीलिए क्या होता है कि जो इकोनॉमिस्ट हैं वो कभी भी minimum income, minimum support price पर कहीं ना कहीं फेवर नहीं करते हैं। उनका ये कहना है कि डायरेक्ट कैश ट्रांसफर कर दो, जैसे कि फ्लैट जितना पर एकड़ है किसान के पास उसके हिसाब से आप कैश ट्रांसफर करिए। जैसे तेलंगाना के अंदर रायतू बंधु स्कीम चल रहा है, वैसे ही सेंट्रल गवर्नमेंट का पीएम किसान स्कीम है, पर हाउस होल्ड, फार्म हाउस होल्ड के आधार पर छह हजार रुपए पर सालाना दिए जाते हैं। तो इकोनॉमिक्स का ये कहना है कि आप डायरेक्ट कैश ट्रांसफर करो लैंड के आधार पर, हाउस होल्ड के आधार पर। Minimum support price एक तरह से जो डिस्टॉर्शन है वो यहां पर मार्केट के अंदर कर देता है। तो ये पूरा वीडियो है दोस्तों, I hope कि ये इंटरेस्टिंग लगा होगा, आपको समझ में आया होगा प्रॉब्लम क्या है, यहां पर जो आंकड़े हैं वो भी आपको जानने को मिल गए होंगे। तो जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं, उसको ध्यान से करना। यहां पर मेरा आपसे क्वेश्चन है कि जो सरकार परचेज करती है, जो आपका पीडीएस को मेंटेन करने के लिए, बफर स्टॉक को मेंटेन करने के लिए जो सरकार यहां पर खरीदती है किसानों से, उसको हम कहते क्या हैं, उस प्राइस को क्या कहते हैं, इसको ध्यान से करना, इसको इतना इजीली मत लेना। तो इसका जो राइट आंसर होगा मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं आ, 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 या फिर कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.